अब हम पढ़ेंगे वेन्स के बारे में। देखो क्या है कि जैसे कि लास्ट टाइम पढ़े हम लोग कि ओपन और क्लोज सिस्टम, तो उसमें हम लोग पढ़ते हैं कि क्लोज सिस्टम हम लोग में पाया जाता है और ये तीन ब्लड वेसल्स के तौर पे यूज़ होता है, कैपिलरीज है, आर्टरीज है और वेन्स है। अब इसमें क्या है कि हम लोग जब देखेंगे क्वेश्चंस नोट डाउन नोट डाउन करो और ये कर क्या आना है कि डिफ्रेंशिएट बिटवीन, ठीक है, क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है तुम लोग को, लिखना है पॉइंट, ढूंढना है जहाँ से बुक से ढूंढो, जैसे भी ऑनलाइन है तो ऑनलाइन ढूंढो, और इसको लिख के लाना है एटलीस्ट थ्री पॉइंट। कितना? थ्री पॉइंट लिख के लाना है। क्या पे? तो वेन्स और आर्टरीज में डिफरेंसेस क्या है, किसमें? आर्टरीज और वेन्स के बीच में डिफरेंसेस तीन पॉइंट में। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम चलते हैं वेन्स में क्या है, ठीक है। तो सारा जो डिफ्रेंशिएशन जब तुम लिखोगे तो उसमें आएगा एक ल्यूमेन का, और ल्यूमेन हम बताए भी थे कि जैसे मान लो कोई ये ब्लड वेसल्स इधर से हम देख रहे हैं, क्रॉस सेक्शन एरिया से देख रहे हैं, जैसे कि फिजिक्स में बताए थे क्रॉस सेक्शन एरिया, तो इसमें ये है ऐसे बना हुआ, एक है ऐसे बना हुआ, ठीक है। तो इतना से ब्लड फ्लो करेगा एक में, और एक में इतना से ब्लड फ्लो करेगा, ठीक है, ये होता है ल्यूमेन होता है। इसका काम क्या क्या है उसके बारे में बताए थे, ठीक है, और आगे भी थोड़ा देखना है, ठीक है। अब देखो क्या है, वेन्स है, हम बताए थे कि पल्मोनरी वेन्स होगा, ठीक है ना, या फिर मान लो कोई वेना कावा है मेन, जिसको मेन वेन बोलते हैं, ठीक है। एक चीज़ भी आएगा, सबसे बड़ा वेन कौन सा होता है, क्वेश्चन से एक नोट डाउन करो, सबसे बड़ा वेन्स, वेन में जैसे कि मान लो ये है बेसिकली नॉलेज के लिए, ठीक है, पूछता नहीं है बट फिर भी लिख लेना, इसी में आंसर है, ठीक है। तो ढूंढना तुम लोग, उसके बाद नहीं आएगा तो फिर कमेंट वगैरह कुछ भी करना, क्लास में पूछ लेना कभी, और ऐसे हम बता देंगे नेक्स्ट में, ठीक है, पहले ढूंढ लेना खुद तब। अब ये क्या करता है कि वाल्व प्रेजेंट है इसमें, वेंस में हम बताए थे वाल्व प्रेजेंट होता है, तो वाल्व का काम क्या है कि वो बैक फ्लो ऑफ ब्लड को रोकता है, ठीक है। यहाँ पर फंक्शन लिख लेना, बहुत टाइम फंक्शन भी पूछता है वन वर्ड आंसर में। तो जैसे मान लो किसी में भी वाल्व है तो वाल्व का काम क्या है कि back flow of blood veins में होने से बचाता है, ठीक है। अब यहाँ पे काम देखो, इससे क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट इसमें क्या पढ़ना है कि कौन सा वेन्स क्या करता है, ब्लड कहाँ से लेके जाता है, कहाँ लेके आता है, ये चीज़। तो देखो यहाँ लिखा था pulmonary vein connected to left atrium of the heart, picture देखना है 85। फिर क्या कर रहा है द पल्मोनरी वेन्स, यही वेन्स क्या करता है, ऑक्सीजन कैरी करता है लंग्स से, और क्या करता है, carry oxygen blood from lungs back to heart, heart के पास वापस से ये लाता है। मतलब क्या है, लंग्स की तरफ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर के हार्ट में लेके आए, ठीक है। अब एक मेन वेन भी होता है, वेना कावा जिसको बोलते हैं, ठीक है। The blood the main Vein is connected to right atrium of heart, ठीक है, 85 में देखेंगे ये क्या करता है, the main vein carry deoxygenated blood from all parts of the body, lungs को छोड़ के लंग्स में नहीं जाएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स में भी नहीं जाएगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ तो ऑक्सीजन है, ये वापस हार्ट की तरफ लाता है, ठीक है। तो यहाँ से दो चीज़ हमें पता चला, फिगर में आते हैं, ठीक है, बस याद रखो ये फिलहाल, पल्मोनरी वेन, ठीक है, और एक है मेन वेना कावा, जिसको वेना कावा बोलते हैं, मेन वेन। ये दोनों का फंक्शन क्या है, पहला क्या बोला कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स से हार्ट की तरफ लेके आ रहा है, और मेन वेन क्या कर रहा है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पूरे बॉडी पार्ट से लेकर के, पूरा बॉडी पार्ट से लेकर के हार्ट में ला रहा है। ये दो चीज मेजर डिफरेंस समझ में आ रहा है। तो यही सब क्वेश्चन पूछता है कि मेन वेन का काम क्या है, पल्मोनरी वेन का काम क्या है, और कुछ भी नहीं पढ़ना रहता ये सब में, ठीक है। इतना बड़ा लिखा रहता है तो उसमें कुछ पढ़ना नहीं रहता, बस ये तुमको मैकेनिज्म समझना है, तो वही चीज़ यहाँ पे लिखा रहता है, ठीक है। यहाँ पे देखो लिखा हुआ एक चीज़ कि मेन डिफरेंसेस क्या होता है आर्टरीज और वेन्स में, कि वो आर्टरी क्या करता है, blood from the heart to the body. हम बताए थे ये चीज़ कि ए सी बी में बताएँगे तो ए फॉर अवे बताए थे, तो आर्टरी क्या है, carried blood from the heart to the body, मतलब हार्ट से पूरे बॉडी तक पहुँचा रहा है, मतलब अवे बोले थे तो हार्ट से दूर लेके जाएगा आर्टरी। वेयर एज वेन्स का काम क्या है, carries blood from the body organ back to heart, ये हार्ट के तरफ लेके जाता है। तो याद रखना ए और भी, आर्टरीज और वेन्स में, वेन क्या करता है, हार्ट की तरफ ब्लड लेके आता है और आर्टरीज हार्ट से ब्लड लेकर के जाता है, ठीक है, पहले भी बता चुके हैं, ठीक है। हाँ, अब देखो क्या है कि पता है हम लोग को कि हार्टरी, आर्टरी और वेन्स है, आर्टरियम वेंट्रिकल है, तो ये सब चीज़ क्या करता है, डबल पंप। कहने का मतलब क्या है कि जैसे हम लोग पढ़ चुके हैं ना, देखो यहाँ पर फोर चैम्बर्ड हार्ट है, वेंट्रिकल वेंट्रिकल, आर्ट्रियम और आर्ट्रियम, ठीक है। तो ये दो चीज़ का पंपिंग होता है, ठीक है ना। सिस्टोल और डिस्टोल डायस्टोल बताएँगे इसमें ब्लड प्रेशर में, उसमें भी थोड़ा आएगा हेल्प, ठीक है। तो काम क्या करता है, कैसे, एक आएगा तुम लोग जब हायर क्लास में जाओगे तो लब डब साउंड पढ़ना रहेगा, ठीक है। जो हम लोग हार्ट बीट का साउंड जो पढ़ते हैं वो लब डब कहलाता है, ठीक है। तो ये वेंट्रिकल और आर्ट्री आर्ट्रियम या बोलो सिस्टोल डायस्टोल के वजह से या कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन ऑफ हार्ट के वजह से ये साउंड प्रोड्यूस होता है, ठीक है। ब्लड पंप करता है उसके कारण, ठीक है। अब क्या है कि दोनों का पंपिंग कैसे होता है, तो हम उस समय देखे थे ये जो हार्ट है, ठीक है, ठीक है। तो ये जो हार्ट के बीच में सेप्टम था, ये सेप्टम बहुत मजबूत होता है, ठीक है, मस्कुलर होता है, ये सब हेल्प करता है। और मस्कुलर मसल्स तो हैं इसमें, मतलब मसल्स, मस्कुलर का मतलब क्या है, मसल्स से बना हुआ, और इसका मसल्स क्या होता है, इनफटीग होता है, थकता नहीं है, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है। हाँ, अब क्या है, बीच में सेप्टम है, हाँ अभी जो बताएं सेप्टम है वो क्या करता है, दोनों को सेपरेट रखता है, डीऑक्सीजनेटेड और ऑक्सीजनेटेड ब्लड को भी, ठीक है। यहाँ पर अब अगर हम बात करते हैं, ठीक है ना, कि सर्कुलेशन ब्लड में कैसे होता है, ठीक है, तो यहाँ पर कुछ टर्म दिया हुआ है कि ब्लड ऑक्सीजन कैरी होगा उसको ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं, जिसमें ऑक्सीजन नहीं होगा उसको डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं। सिंपल से यहाँ पर लिखा हुआ और कुछ ज़्यादा नहीं लिखा हुआ है कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किसको बोलते हैं, जिसमें ऑक्सीजन ना हो, और ऑक्सीजनेटेड ब्लड किसको बोलेंगे, जिसमें ऑक्सीजन हो, ठीक है। अब पता हम लोग हार्ट बीट यानी कि क्या बोलते हैं उसको, सांस हर वक्त लेते हैं और ब्लड का पंपिंग हर वक्त होता है, ठीक है। तो एक तरह से अगर हम बात करते हैं तो ये जो पंपिंग ऑफ ब्लड है वो क्या है, अभी हम बताए थे, या तो उसको डायस्टोल सिस्टोल बोले, कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन बोले, सारा एक ही चीज़ है, ठीक है। तो कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन बोलते हैं या फिर डायस्टोल सिस्टोल बोलते हैं, सारा एक चीज़ है और सब एक तरीके से होता रहता है हमेशा, ठीक है। पूरे 24 आवर ये चलता रहता है, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट करेगा रिलैक्स करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा रिलैक्स करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा रिलैक्स करेगा। तो अभी हम देखते हैं कि कौन सा कॉन्ट्रैक्ट करता है, कौन सा रिलैक्स करता है, ठीक है। ध्यान से देखना और नोट डाउन करना। देखो अब क्या है कि आर्ट्रिया और वेंट्रिकल रिलैक्स और कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ठीक है। तो देखो टू आर्ट्रिया, लेफ्ट आर्ट्रियम और राइट आर्ट्रियम क्या करता है, contract together and relax together. क्या कर रहा है, दोनों ऊपर का, यहां देखो ये आर्ट्रियम, ये आर्ट्रियम, ये वेंट्रिकल, ये वेंट्रिकल, तो दोनों कॉन्ट्रैक्ट करेगा और रिलैक्स करेगा एक साथ, लिखा हुआ है। तो ये पॉइंट लिखो। दूसरा कि वेंट्रिकल जो है दो, लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट टुगेदर और रिलैक्स टुगेदर, दोनों कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स। अब बोलेगा कि जो अगर सब एक बार रिलैक्स कॉन्ट्रैक्ट होता है, नहीं, पूरा रिलैक्स और कॉन्ट्रैक्ट ऐसे ऐसे नहीं होता है, उसका एक टर्न हो, टर्म होता है, ठीक है। और टर्न होता है हर वक्त कि ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, यहाँ पर रिलैक्स होगा, ठीक है। पोरिंग बोलते हैं, पोरिंग मतलब क्या होता है, ब्लड का किसी चीज़ में हम लोग निकालते हैं, किसी डब्बे से स्क्वीज करते हैं लिक्विड को, तो वो होता है पोरिंग करना, ठीक है। डुबाना एक तरीके से बोल सकते हैं, या फिर उससे निकालना ब्लड को। अब हम देखते हैं क्या है कि the contraction of two artery immediately followed by contraction of ventricle. देखो यहाँ पे क्या लिखा कि the contraction of two artery immediately followed by the contraction of two ventricle. मतलब जैसे वेंट्रिकल, देखो एक चीज हार्ट है ये, मान लो सिंपल सा, ठीक है, एक मिनट, देखो ये हार्ट का फिगर लेते हैं, ठीक है, ये सेपरेटेड है, यहाँ पर ये, अगर ये दोनों कॉन्ट्रैक्ट किया, ठीक है, जब उसे कॉन्ट्रैक्ट किया तो उसके बाद ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा और ये क्या करेगा, रिलैक्स करेगा। ये रिलैक्स तो ये कॉन्ट्रैक्ट, ये कॉन्ट्रैक्ट तो ये रिलैक्स, ठीक है। यहाँ पे हम देखते हैं थोड़ा सा रे डायग्राम के बारे में, ठीक है, मतलब कैसे क्या है। यहाँ फिगर से देखो, फिगर पहले देखो और इसको ड्रॉ भी करो। लंग्स है ऊपर रहता है, ये हार्ट है बीच का, और ये पूरा बॉडी ऑर्गन है, और ये सब वेन्स वगैरह है, और ये सब चीज़ है, आर्टरी वगैरह, ठीक है, इतना है। तो इसमें देखो पढ़ना क्या है, कुछ नहीं है, ध्यान से देखो बस। ये हार्ट है, एरो का ध्यान देना है, राइट आर्ट्रियम है, left atrium, left ventricle, right ventricle, ठीक है। अब पल्मोनरी वेन, पल्मोनरी आर्टरी, देख लो दोनों है, आर्टरी भी लिखा हुआ, वेन भी लिखा हुआ। ये पल्मोनरी किसके लिए हम बताए थे, लंग्स के लिए यूज हो रहा है। तो वेन्स का काम क्या था, हार्ट की तरफ ब्लड लाना, और आर्टरी का काम क्या था, हार्ट से दूर लेके जाना। तो देखो तो एरो देखो, हार्ट से दूर ले जाने का है एरो आर्टरी का, है ना, एरो दूर जा रहा है आर्टरी का, देखो मेन आर्टरी आओर्टा जिसको बोलते हैं, हार्ट से दूर लेके जाने का काम कर रहा है। यहाँ तक समझ में आया क्लियर। दूसरा देखो वेन्स क्या करता है, हार्ट की तरफ लेके आएगा। देखो पल्मोनरी वेन क्या कर रहा है, हार्ट के तरफ लेके आ रहा है ब्लड। मेन वेन जिसको वेना कावा क्या कर रहा है, ब्लड को हार्ट के तरफ लेके जा रहा है। इतना समझ में आया? ये फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत सारी चीज तुमको समझ में आ जाएगा जितना पीछे लिखा हुआ है, ठीक है। अब देखो एक चीज क्या है कि कौन सा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ला रहा है और कौन सा ऑक्सीजनेटेड। तो देखो लंग्स की तरफ है, ठीक है, और यहाँ बॉडी ऑर्गन। तो एक लंग्स में क्या है, दो डायरेक्शन है, एक जाने का और एक आने का। तो लंग्स में आ रहा होगा ऑक्सीजनेटेड ब्लड, लंग्स से क्या आ रहा होगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट में आएगा ना, हार्ट में, और जा रहा होगा उसमें क्या, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। ये समझ में आ रहा है कि देखो ध्यान से देखना, दोनों में देखो दो एरो यूज होगा। देखो एक एरो होगा बॉडी ऑर्गन में जाने का और एक उससे निकलने का, इसमें एक होगा लंग्स में जाने का और एक निकलने का। तो देखो जब जो निकल के आ रहा होगा हार्ट की तरफ, वो लंग्स से हार्ट की तरफ आ रहा होगा वो ऑक्सीजनेटेड, और हार्ट से लंग्स की तरफ जा रहा है तो डीऑक्सीजनेटेड। बॉडी ऑर्गन में जाते हैं, अगर वो हार्ट से बॉडी ऑर्गन में भेज रहे हैं, अगर हम ब्लड को बॉडी ऑर्गन में भेजेंगे तो साफ ब्लड भेजेंगे ना, क्लीन ब्लड ना, जिसमें ऑक्सीजनेटेड होगा। ऐसा थोड़ी कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भेजेंगे हार्ट से पूरे बॉडी में, नहीं, तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड भेजेंगे। और बॉडी से हार्ट की तरफ कौन सा ब्लड जाएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो इस रे डायग्राम को ना two times to three times पहले ड्रॉ करो देख करके, और उसको समझो कि ये एरो क्या बन रहा है, जो अभी बताएँ फिर से सुनो और फिर से उसको समझो, क्योंकि जितना चीज़ अभी तुम पीछे पड़े हो ना, ये उसी पे क्वेश्चन है, और यही मेन समझना है कि कौन से आर्टरी कौन से वेन्स का काम क्या है, सिंपल सा।
ठीक है, बस यही चीज यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है, ठीक है। ये चीज तुम फिगर समझ गए तो ये पूरा जो इस साइड लिखा हुआ है ये सब सारा पढ़ने का तुमको जरूरत ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि तुम अपने तरीके से लिख सकते हो ना कि pulmonary vein carry de carry oxygenated blood from lungs to atrium of heart, simple सा। Main aorta carry oxygenated blood from left ventricle to the body organs, simple सा यही लिखना। यहाँ पर one point two point three point क्या लिखा हुआ है, ये फिगर के बारे में लिखा हुआ है, तो इस फिगर को समझना है। थ्योरेटिकल अभी मत जाओ, फिगर पे समझो, क्वेश्चंस बायोलॉजी में फिगर से रिलेटेड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सारा चीज वही लिखा हुआ है, ठीक है। आप फिर से पढ़ते हैं, इसमें कुछ बातें हो गई एक्स्ट्रा, वो देख लेंगे। जो हार्ट बीट वगैरह है ब्लड सर्कुलेशन के कारण होता है, ठीक है। लिखा होता है muscles of all the four chambers of the heart are relax, the pulmonary vein bring the oxygen blood. हम देखो सारा जब रिलैक्सेशन में रहेगा, मतलब एक टाइम आता है कि ना ये कॉन्ट्रैक्ट करता रहेगा ना ये कॉन्ट्रैक्ट, मतलब रिलैक्स वे में रहेगा, तब क्या करता है पल्मोनरी वेन्स, यानी कौन सा है ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स से हार्ट में पोर किया, यहाँ पर पहला हो गया। दूसरा लेफ्ट आर्ट्रियम क्या किया, कॉन्ट्रैक्ट किया और ब्लड को कहाँ भेज दिया, राइट लेफ्ट वेंट्रिकल में भेज दिया, सॉरी लेफ्ट आर्ट्रियम क्या किया, कॉन्ट्रैक्ट किया, क्योंकि देखो इसमें कोई अगर ब्लड पाउच की तरह समझो ना, पाउच है तो इसको जब तुम प्रेस करेगा तभी ना ये आगे जाएगा, तो यहाँ से कॉन्ट्रैक्ट हुआ तो लेफ्ट वेंट्रिकल में गया, ठीक है। यहाँ पर किसके थ्रू, we one, यानी कि यहाँ पर क्या है, बाइकस्पिड है, क्या है, बाइकस्पिड वाल्व है। We for valve होता है यूज, हम बताए थे कि दो वाल्व यूज होता है हार्ट में, लेफ्ट में है बाइकस्पिड, दो बाई मतलब दो होता है, ट्राइकस्पिड राइट वेंट्रिकल में तीन होता है उसमें वाल्व जो प्रेजेंट होगा, चेंज होगा। वही चीज अब चलते हैं, लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा। अब देखो यही चीज है ना, यहाँ लिखा हुआ है कि अब लेफ्ट वेंट्रिकल कौन सा, लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, मतलब इसमें अब ये पाउच की तरह समझो, इसमें ब्लड है तो इसको दबाएँगे तो कॉन्ट्रैक्शन मतलब क्या, दबाना, तभी ना इससे ब्लड निकलेगा, और ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है क्योंकि लेफ्ट आर्ट्रियम से आया है, और ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ जाएगा, बॉडी ऑर्गन में जाएगा। सिंपल सा बात है, ठीक है। <clears throat> जिसको मेन आओर्टा बोलते हैं, मेन आर्टरी को, वेना कावा बोलते हैं मेन वेन को, ठीक है। लंग्स की तरफ तो नहीं जाएगा, ये तो पता है, लंग्स से वहां पर ऑक्सीजन आ रहा है, पल्मोनरी वेन पल्मोनरी आर्टरी उधर है, ठीक है। स्मॉलर आर्टरीज को क्या बोलते हैं, आर्ट्रियोल्स, क्या बोलते हैं, आर्ट्रियोल्स को। फिर अब देखो क्या है कि इसमें दिखाया हुआ नहीं है, बट हम बताए थे कि कैपिलरी क्या करता है, बॉडी ऑर्गन के बीच में काम करता है, टिश्यूज के बीच में ट्रांसफर करता है ब्लड, हार्ट आर्टरीज और वेन्स के बीच में वो इंटरेक्शन करता है कैपिलरी, ठीक है। फिर करते हैं main artery, sorry main artery कहाँ गया, यहाँ पे ये इसके बारे में अब करेंगे बात, ये इसके बारे में ये क्या काम कर रहा है, ठीक है। तो देखो क्या काम है। The main artery, the main artery carries blood to all organs और पार्ट्स, जैसे कि मान लो head, chest, arm, stomach, intestine, liver, kidney, trunk, legs, कुछ भी है लंग्स को छोड़ के। <clears throat> ब्लड में जितना भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड मतलब जिसको बोलते हैं, ठीक है, वो कैपिलरी से होते हुए बॉडी ऑर्गन पर, देखो कैपिलरी से होते हुए, capillaries of the body organ, तो कैपिलरी का काम क्या कर रहा है, बॉडी ऑर्गन टिश्यू के बीच में ट्रांसफर करने की बात कर रहा है, ठीक है। और क्या करता है, ऑक्सीजन देता है सबको, बाकी फिर ऑक्सीजन जितना खत्म हुआ उसके बाद ये डीऑक्सीजनेटेड होता, कैरी करता आता है। जैसे मान लो कि पिकअप करने का काम करना है, तो जैसे मान लो जो रास्ते में किसी को लिए कि चलो यहाँ से जाना है मीठापुर बस स्टैंड, तो वहाँ से क्या किया, मीठापुर बस स्टैंड का आदमी लेते गया, फिर उधर से आने वक्त लेंगे ना जो स्टेशन आने का होगा, तो वैसे ही करता है, ब्लड ऑक्सीजनेटेड लेके जा रहा था मान लो, दिया ऑक्सीजन, फिर डीऑक्सीजनेटेड लेके आने लगा, ठीक है। अब क्या है कि राइट आर्ट्रियम, ठीक है, यहाँ देखो राइट आर्ट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड उसमें जा रहा था, याद रखना उस फिगर को, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड उसमें जा रहा है, मेन वेन लेके जा रहा है उसको डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, तो राइट आर्ट्रियम में गया और राइट आर्ट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा, वो राइट वेंट्रिकल में जाएगा, और राइट वेंट्रिकल से लेके चला कहाँ जाएगा, right ventricle deoxygenated blood lungs की तरफ भेजेगा पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। ये फिगर बोल रहा है, दिखा रहा है ये चीज कि यहाँ से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड गया वो मेन वेन का ले गया, राइट आर्ट्रियम में डाला, और राइट आर्ट्रियम क्या किया, we to valve to से राइट वेंट्रिकल में दिया कॉन्ट्रैक्ट करके। अब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है ये दोनों में, याद रखना डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है दोनों में, इसमें क्या है ऑक्सीजनेटेड ब्लड है दोनों में, इसमें क्या है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है दोनों में। अब यहाँ से पंप किया फिर से और ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ चला गया, लंग्स में, किसके थ्रू, पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। यही चीज़ वहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अब आता क्या है कि जैसे तुम लोग को पढ़ना था नाइन्थ में ही एनिमल किंगडम में, कॉर्डेटा नॉन कॉर्डेटा में, ठीक है। तो कॉर्डेटा में पढ़ा होगा परम, क्या पढ़ा होगा, परम पढ़ा होगा तुम लोग, P A R A M, ठीक है। पाइसेज, ठीक है, ए एम्फीबियंस, रेप्टाइल, एप्स और मैमल्स पढ़ा होगा। तो उसमें हार्ट का चैम्बर पढ़ा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कुछ लिखा हुआ है, यहाँ पर देख लो, मैमल्स है, मान लो जितने भी है फोर चैम्बर्ड होता है। तीन चैम्बर्ड एम्फीबियन रेप्टाइल्स में थ्री चैम्बर्ड और फ़िश में दो चैम्बर्ड होता है, ठीक है। अब देखो एक चीज़, इसमें एक्सेप्शन आता है क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल रेप्टाइल होता है बट उसमें फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, ठीक है। बेसिकली होता है थ्री पॉइंट फाइव बट उसको फोर बोलते हैं, ठीक है। बट थ्री पॉइंट फाइव कंसिडर नहीं किया जाएगा ना, मतलब बहुत सारा बुक में डाटा लिखा रहता है तो उसको फोर चैम्बर्ड करते हैं, कंप्लीट फोर चैम्बर्ड नहीं होता तो उसको फोर चैम्बर्ड बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जितना भी लिखा हो यहाँ पर उसको पढ़ लेना, ठीक है। अब बताते हैं हम क्या क्या है, ठीक है, कि इसमें है क्या क्या, और खुद से भी पढ़ लेना अगर बुक है अवेलेबल तो। यहाँ लिखा हुआ डबल सर्कुलेशन, क्या आ गया? Double circulation. Double circulation means कि दो वेंट्रिकल दो आर्टरियम है, इसका मतलब डबल सर्कुलेशन हम लोग में है। दो बार हार्ट उसको करता है, एक कंप्लीट सर्कुलेट करने के लिए दो बार वो पंप करता है। इसमें एग्जांपल दिया हुआ है कि चैम्बर्ड हार्ट का, तो फोर चैम्बर्ड हार्ट है, सेपरेट होगा मान लो, ठीक है, तो वो डबल सर्कुलेशन करेगा, दो बार आर्टरियम दो वेंट्रिकल, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करेगा भी और डीऑक्सीजनेटेड भी कैरी करेगा, तो वो फोर चैम्बर्ड होता है एडवांस टाइप का, जो हम लोग का पाया जाता है, ठीक है। बहुत सारा थ्री चैम्बर्ड भी है, ठीक है। अब करना क्या है, ये तुम लोग का काम है, ठीक है, कि इसमें लिखना है, नोट डाउन करना है सारा, यहाँ पर हम छोड़ दे रहे हैं, नोट डाउन करना है तुम लोग को। थ्री चैम्बर्ड हार्ट किसमें है, फोर चैम्बर्ड हार्ट किसमें है, ठीक है, और एग्जाम्पल के साथ, क्योंकि ये नाइन्थ का ही चीज़ है, हम नहीं बताएँगे, नाइन्थ में पढ़ना है डिटेल में तुम लोग को पढ़ना था, ठीक है, एनिमल किंगडम वाले चैप्टर में, डाइवर्सिटी वाले में, उसमें है पढ़ना, तो ये चीज़ पूरा लिख लोगे तुम लोग, हम नहीं बताने जा रहे, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है दो, एक आर्टरियम होता है एक वेंट्रिकल होता है, ठीक है, सिंगल सर्कुलेशन इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सिंगल सर्कुलेशन। तो नोट डाउन कर लेना सिंगल।